बिस्मिल्लाहे रहमान रहीम असलाम लेकम रहमत उल्लाही विबरकातु हूँ जी क्या हाल चाले आप सबका आज मैं आपके लिए बहुत ही जबर्दस और बहुत ही युनीक रेस्पी लेकर आई हूँ और ये रेस्पी है सब्वे सेंड्विच की ये रेस्पी आम तोर पे हम बहुत ही कम घर पे बनाती है इसको खाने के लिए अकसर बजार से ओर्डर करना पड़ता है या फिर आपको रेस्टूरंट जाना पड़ता है तो आज से आपका रेस्टूरंट जाना बिल्कुल बंद और आप जो गर में ओर्डर करती है वो भी आप आज से ये वल जो रेस पी के अंदर बताऊंगी तो यहां भी मैंने एक कीलो चिकन लिया है चिकन है बोनलेस और इसकी आपने इस तरह से छोटे-छोटे पीशिज कर लेने हैं छोटे-छोटे पीशिज करके जिस तरह से भी आपको पसंद है आप उसे साब से कर सकती है अभी अदर धिए एक दालेंगे अद्री बॉकु हम छोट मोटा मोटा रिखन अवादुट के alors दालेंगे ली मुग का रंस सुय सेके तो अभी हम यह जो चिकन है इसको डालेंगे इस खुले बरतन में और इसको बरतन के अंडर लेंगे अशिधे ऑचन दालेंगे तो आपका चिकन बहुत ही जबरदर से मेरनेट होगा और जो मसाला है ना अदर क्लेस्टन का जो पेस्ट है वो बिलकुर साथ अच्छी तरह से यकजान हो जाएगा तो अभी इसके अंदर सारे मसाले डालके तो इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा सोया सोस और सिरका डालक दौषचे तरह से मेरनेट कर लेंगे दाकर जो आपका चिकन ना इसके अंदर तक जो मसाला जाएना अच्छी तरह से मेरनेट यहां तो यह पे राए पैन जे लेंगे इसके अँदर हम थोड़ा सा ओल लगा कि दुरन करेंगे चिकन को डालके हम इसको अच्छी तरहा से फ्राई कर लेंगे मुझे ना यह बर्तन छोड़ा लग रहा था क्योंके चिकन ज्यादा है और फ्राइपान जो थोड़ा छोड़ा है तो इसका में डालने होंगी किसी बड़ी देरीजी के अंदर क्योंकि जो बाल चिकछ स्वारा पानी चुढ़ दी और चुले से बाहिर आ रहा था चुले यहा है तो इसका अच्छी तरह से बून लेंगे यहां अच्छी तरह से खुश्कोच जाए इसके अंदर आपने पानी बिल्कूल भी निम डालना यह अपनी पानी के अंदर अच्छी तरह से प्यों जाएगा तो यहां पर जब तक मेरा चिकन फ्राई हो रहा था मैंने यहां पर सलात बना लिए तो अब भी हम अग्ला स्टैप शुरू करते हैं यहां पर मैं लेकर आई हूं तो अभी हम इसकी जो है ना वह कटाई करेंगे सारे बर्गर निकाल के ना तो यहां पी मैं सक्थ कटाई करती हूं ओडही events तो मुझे से बिल्कुल भी कटाई नहीं हो रही थी मुझे इतना मुझे इतना ख्राइब घराना से ना तो यह वह तो मुझे अची-तरह जब हम्बर्गर लेने जाती हैं दो पता नहीं कियों कि जल्दी से कुछ लिए इसकी दर्मयान में से कट लगा लेजिए दो फिर मेरे जहन में आइडिया है कि यह चुछ हैं ने चुरिए को थोड़ा साम तेज मीं जबर्दस और असानी से इसके अंदर मैंने, काट लगा कि ना, rural wat आदा आदा कर लिया. अपर इस सारी बर्गर बंद हैं, इन क्यमक्किर बैट मैं जारी वाह sind完श्निकंद को आदा करणेワ. तो यह देखिए जी सारा कमाल जो है ना वो इस ट्रकॉरे का कमाल है तो अभी हम इसको साइड भी करते हैं और सबसे पहले हम सब्वे सैंड्विच की जो सोस है वो त्यार कर लेती हैं तो यहां पर एक टोरी के अंदर हम डालेंगे मायोनीज और मायोनीज डालके ना तो इसके तो अगर, आपके पास जो मस्टर्ड सॉस होती है वह भी है तो, आप इसके अंदर डालेंगे तो जाबी बहूत, ही जबरदस ही जब्रदसे बनेंगी तो इस तरह सारी सॉस को रिख जाए जब लेंगे और यह यह एकशा का घुघृ ने हो जबदस सीह विरा हो जाएगी औ तो इनको उतार लेंगे जहां से हमने काटल लगाया है ना वहां से उस साइड से थोड़ासा फ्राइब करना है बाकि बाहर से तो बिलुकुल इतनी जबरदस्ट वुन ना पहले यह भी होई हैं यहां पी हम थोड़ा से इसको हम हलका से गरम करेंगे कि थोड़ासा यह जो एकटी आपने सौस को हम डालेंगे बर्गर लगांगि अच्छी तरह से दोनों साइड पे अच्छी तरह से स्प्रेड कारके तो इसके उपर लगाएंगे सलाद बत्ता साथ में थोड़ी साथ ही और टमाटर जो भी सलाद आपकाँ पसांद है वा के ऊपर लगा सकती है और इसके उपर डानेंगे फ्राई की हावा चिकन, चिकन बहुत ही जबरदस फ्राई होगा है, बिल्कुल इस तरह से जिस तरह हम तिका बनाती हैं, बिल्कुल वही फ्लेवर आ रहा था, और दुबारा से बर्गर लेंगे, इसके उपर अच्छी तरह से जो सौस है उसको स्प अपनी पसंद की कोई भी स्लाज ले सकते हैं, अच्छा इसके उपर प्यास डालेंगे ना, प्यास की स्लाइसे को स्टालेंगे, तो वो जो सेंडविच ना, बहुत ही जबरदस बन जाएगा, मैंने इसलिए यह नहीं डाला क्यों कि कुछ बच्छों को प्यास पसंद नहीं ना तो इसलिए मैंने प्यास डाला था, लेकिन अगर आप प्यास टालेंगे, तो आपके जिस सेंडविच जाईका भएंगे जबर्दस बन जाएगा, मैंने अपने सेंडविच के अंदर प्यास डाला था, तो इतना लाज जवाब जाईका था, इसका बहुत ही जबर्दस बना था, तो यहां पि हमारे सारे जो सब्वे सैंविच हैं बनके त्यार हो चुकी हैं, अलहमदोलिल्ला, इतने जबरदस्त और इतने लाजवाब बने थे सब गरवालों को बहुत ही पसानदाए थे, तो आप भी इस तरह से सब्सक्राइब, सब्सक्राइब तो बनाएंगे, तो आप गए चीज़ को और बिल्कुल फ्रेश फ्रेश चीजेंस के अंदर इस्तमाल हुई है तो इसलिए जहां पे आपने एक खाना है वहां पे आप दो खाना पसंद करेंगे तो अमीद है कि आपको आज की रस्पी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरे वीडियो को भी लाइक कर दें और मुझे दूआं भी याद रखिएगा आप साब की दूआं की बहुत दुरूरत है आप साब पर भी अपना खास फजल कर मता फरमाए आमीन सुमा मीन तो फिर मिलती है अगली नहीं और बहुत ही मज़े की वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज